Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो AIIMS में जो एग्ज़ाम रहता है आपका सीबीटी मोड में, तो किस तरीके से जो आपको एग्ज़ाम देना होता है, कैसे आपको एग्ज़ाम में बैठना होता है, किस तरीके से आपको अपने रोल नंबर डालना होगा, फिर क्वेश्चंस आपको कैसे देखने को मिलेंगे, उस पर हम बात करेंगे। तो अभी हम जो है AIIMS का जो है क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, जो सारे क्वेश्चंस आपके रहेंगे AIIMS के। तो अभी देखिए, सबसे पहले जब आप फॉर्म वहाँ एग्ज़ाम सेंटर में बैठेंगे तो आपको अपना रोल नंबर डालना है, अपना पासवर्ड डालना है, जो आपको पिन मिलेगी उस पिन को आपको यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद आप लॉगिन कर पाएंगे। तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो ऐसे करके आपका कर्सर घूमेगा और ये आपका जो है पूरा पोर्टल ओपन हो जाएगा। तो अभी जो है हम रायपुर का फॉर्म देख रहे हैं कि किस तरीके के आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। सभी AIIMS में आपको एक ही जो है पैटर्न देखने को मिलेगा। सीबीटी मोड में एग्जाम रहेगा, कंप्यूटर में एग्जाम कराया जाएगा, एमसीक्यू क्वेश्चंस रहेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में जो है क्वेश्चंस आपके आएंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपका लिखा है welcome to जो आपका रायपुर का एग्ज़ाम रहेगा। तो इसमें आपको सबसे पहले जो है नेक्स्ट के ऑप्शन में क्लिक कर देंगे। तो राइट हैंड साइड में आपको नेक्स्ट दिखेगा, इसमें आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस दिए हैं। तो ये इंस्ट्रक्शंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं और अच्छे से आपको पढ़ लेना है। तो अभी जो आपका एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा ये आपका 100 नंबर का है। कहीं जो AIIMS रहते हैं उनमें 200 नंबर का एग्ज़ाम रहता है, कहीं जो है 100 नंबर का रहता है। तो अभी हम क्या देख रहे हैं, रायपुर का देख रहे हैं। इसमें जो आपका एग्ज़ाम पैटर्न है वो 100 नंबर का है, 90 मिनट आपको मिलेंगे और एक प्रश्न का एक नंबर आपको मिलेगा। अगर आप गलत उत्तर देंगे तो 0.25 की जो है आपको नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी। ये सभी AIIMS में आपको नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी 0.25 की। इसके बाद आपको ये इंस्ट्रक्शंस आपने अच्छे से पढ़ लिए हैं, उसके बाद आप नेक्स्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको अगर इसका साइज़ बढ़ाना है तो साइज़ भी आप बढ़ा सकते हैं। तो अब जो है आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे कि क्वेश्चंस आपके किस तरीके से रहेंगे। तो इसमें देखिए चार ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं कि किस तरीके से आपको फिलअप करना है और इसमें आपको सभी इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ लेना होगा। जब आप एग्जाम सेंटर में बैठेंगे तो आपका जो पिन रहेगा वो आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा। सबसे पहले ईयर्स लिखेंगे, मंथ लिखेंगे, फिर डेट लिखेंगे। उसके बाद आपका जो एग्ज़ाम पेज है वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें आपको जो है क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। हिंदी और इंग्लिश में जो है एग्ज़ाम रहता है, कहीं कहीं जो है इंग्लिश में भी क्वेश्चंस रहते हैं, तो वो आप लोग देख पाएंगे। इसके बाद आपका जो है क्वेश्चंस किस तरीके से रहेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे और इसमें आपको जो है अलग-अलग ऑप्शंस दिखेंगे। तो सीधे हम आपको करके दिखाते हैं कि किस तरीके से रहेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट नेक्स्ट आप करेंगे तो यहाँ पे पूछा जा रहा है please agree the rules and regulation of exam. तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, टिक करना पड़ेगा। ठीक है, तो तो अभी जो है आपका एग्ज़ाम पेपर ओपन हो चुका है। तो अभी हम जो है Mock test दे रहे हैं और इसमें जो है आपका टाइमिंग रहेगी, किस तरीके से आपका एग्ज़ाम रहेगा और स्टार्ट एग्ज़ाम के ऑप्शन में आप लोगों को क्लिक कर देना है। ठीक है, तो आपका जो लोडिंग होगी पेज रिफ्रेश होगा और डायरेक्टली जो है आपके सारे क्वेश्चंस आपको दिखेंगे। तो इंटरफेस आप देख सकते हैं कि किस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे पार्ट वन लिखा है, पार्ट टू लिखा है। पार्ट वन में जो है आपके क्वेश्चंस जो रहेंगे वो आपके एमसीक्यू रहेंगे और जनरल नॉलेज के और जो आपके नॉन टेक्निकल क्वेश्चन जिन्हें हम कहते हैं वो रहेंगे, ठीक है। जनरल नॉलेज होगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया, रीजनिंग होगी, अगर इसमें मैथ्स है तो मैथ्स भी आपकी जो है क्वेश्चंस पे आपकी आएगी। सेकंड पार्ट जो रहेगा वो सब्जेक्टिव रहेगा। कोई कोई पोस्टों में क्या है कि सौ का सौ नंबर का आपका जो है नॉन टेक्निकल है, मतलब सारे क्वेश्चंस आपके जनरल जीके, जीएस और रीजनिंग से जो है पूछे जाएंगे। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आपकी क्वेश्चन की प्लेट रहेगी कि कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर दिए हैं, कितने क्वेश्चंस आपने छोड़ दिए हैं और कितने क्वेश्चन आपके बचे हुए हैं, ठीक है। तो पूरा आपका टाइमर भी आपका यहाँ पे देखें राइट हैंड साइड में आपका टाइमिंग भी चलेगा, ठीक है। तो नब्बे मिनट्स आपको मिलेंगे, तो डेढ़ घंटे का आपके पास समय रहेगा और कितना टाइम आपका ख़त्म हो चुका है, कितना बचा है, ये सारी चीज़ें आप लोग देख पाएंगे। तो इस तरीके से ये रहेगा। तो अभी हमने जो है मोबाइल में ये करा है, अगर आप कंप्यूटर में करते तो बढ़िया करके आपको फुल स्क्रीन में ये सारी चीज़ें आप लोग देख पाते, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का क्वेश्चन इसमें रहेगा। हिंदी और इंग्लिश में दोनों क्वेश्चंस आपको रहेंगे। सपोज अगर मैं ये क्वेश्चन को नहीं देना चाहता हूँ और स्किप करना चाहता हूँ तो आप लोग इसको नेक्स्ट कर देंगे। तो जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर आप देखें तो लाल कलर का हो गया, जो फर्स्ट ऑप्शन है वो रेड हो गया है और सेकंड में हम चले गए हैं और सपोज हमने सेकंड में जो है इसका आंसर दे दिया है। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है, वन टू थ्री। जैसे कि अगर मैं टू में वन में क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अगर आप देखें तो ग्रीन हो गया है, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे आप देखें ये जो है आपका ग्रीन हो गया है, कर्सर जो है आपका ग्रीन हो गया है। इस तरीके से जो है आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर देंगे। तो 25 के 25 अगर आप दे देंगे तो यहाँ पर जाके आपको जो है पार्ट टू देना है, जो आपका पार्ट टू रहेगा उसको अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो नेक्स्ट पार्ट है वो ओपन हो चुका है। इसमें क्वेश्चंस अगर आप देखें तो जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस आपके सारे रहेंगे और इसमें से आपको सारे आंसर्स देने होंगे। जैसे अगर मैं पार्ट फर्स्ट चूज़ करता हूँ तो यहाँ पे आपका ग्रीन हो गया और नेक्स्ट करता हूँ तो ये रहेगा, ठीक है। तो अगर आप कोई क्वेश्चन छोड़ना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप लोग इसको नेक्स्ट कर दें तो वो रेड हो जाएगा और यहाँ पे नॉट आंसर करके लिखा हुआ आएगा, ठीक है। तो ये आपके इंस्ट्रक्शंस हो गए। फाइनल सबमिट जब आपका रहेगा तो जब आपके पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेंगे उसके बाद फाइनल सबमिट में आपको जो है एग्जाम स्टेटस देख लेना है। अभी अगर आप स्टेटस देखना चाहते हैं तो आपने एक क्वेश्चन इसमें दो नंबर का कराया और एक एक नंबर का कराया और जो है आपने जो रेड वाला दिखेगा वो आपने क्वेश्चन छोड़ दिए, ठीक है। तो ये आपका स्टेटस रहेगा। इस तरीके से रहने वाला है कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, कितने क्वेश्चन छोड़ दिए हैं। तो इसमें आपने अभी जैसे अट्ठानवे क्वेश्चन छोड़ दिए हैं और टू क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं, तो इस तरीके से रहेगा। टाइमर आपका यहाँ पे देखें, यहाँ पे आपका टाइमर भी चल रहा है। तो ऐसे ही आपका सारे AIIMS में एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है। तो आपने अच्छे से देख लिया कि किस तरीके से रहेगा, क्या-क्या प्रोसेस रहती है। आप तो अगर आपको कोई प्रश्न में दिक्कत होती है या फिर आप नहीं कर पाते हैं, मतलब आपको जो है सर्वर इशू आता है, तो वहाँ पे आपके लिए जो है स्टाफ रहता है, वो आपकी मदद कर देंगे कि अगर आपके क्वेश्चंस सही से नहीं आ पा रहे हैं तो किस तरीके से आपको इनको सॉल्व आउट करना होगा। ठीक है, तो ये आपने पूरी प्रोसेस देख ली कि किस तरीके से रहेगा, कैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप कंप्यूटर में देखें तो आपको सारी चीज़ें दिख जाएंगी, अगर आप मोबाइल में देख रहे हैं तो डेस्कटॉप साइड ओपन कर लें और आपको फ़ोन में सारी चीज़ें दिख जाएंगी।